सो फाइनली गाइस, क्या आप लोग भी samsung का फ़ोन इस्तेमाल करते हैं? तो samsung के फ़ोन में या फिर आपको किसी अदर फ़ोन में भी इस तरह का Android system secure folder lock का प्रॉब्लम देखने के लिए मिल सकता है। तो आखिरकार इसे आप हटाना चाहते हैं तो यहाँ से हटा भी नहीं पाते हैं। इस तरीके के काफ़ी सारे ऑप्शन होते हैं जो आपके फ़ोन से हटते ही नहीं हैं नोटिफिकेशन बार से। तो इनके ऊपर मैं सभी के ऊपर सोल्यूशन बना दिया हूँ कि आखिरकार इनको किस तरीके से remove कर सकते हैं। आप हमारे चैनल पर धीरे धीरे जाके इनको विजिट कर सकते हैं। इसका सर्च करेंगे अपग्रेड कंप्लीट एक्सप्लोर न्यू, तो इसको भी आप हटा पाएंगे आसानी से क्योंकि हमने इसके ऊपर वीडियो बना रखी है। लेकिन यहाँ पर भी दोबारा वीडियो बनानी है, इसके लिए हम इस ऑप्शन को दोबारा से लाए हैं। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, एंड्रॉयड सिस्टम व्यू दिखेगा आपको, तो इसको हटाना है तो इसके लिए सबसे पहले इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए ये सिक्योरिटी अपडेट के लिए आपको बोला जाता है। यहाँ पर आपने जो secure folder बना रखा है उसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर पासवर्ड डालना पड़ेगा। तो चलिए हम यहाँ पर सबसे पहले पासवर्ड इंटर कर लेते हैं। तो जैसे आप यहाँ पर पासवर्ड इंटर करेंगे तो आपका देखेंगे कि यहाँ पर जैसे आपका पासवर्ड है वो आपका यहाँ से डालते ही आपका ये ऑप्शन हट जाएगा, क्योंकि ये इसलिए बनता है आपके फ़ोन में क्योंकि आप ये दिन पे दिन samsung आपको अपडेट करती रहती है कि हाँ आप यहाँ पर इसके अंदर एक्टिव हैं या फिर नहीं हैं, इसको चेक कर रहे हैं या नहीं है, फिर आपको पासवर्ड याद है या फिर नहीं, इसीलिए क्योंकि ये आपके फ़ोन के काफ़ी सारे सेफ्टी का फीचर को यूज करता है। तो इसलिए कहते हैं यहाँ पर आप इस ऑप्शन को अगर आता है तो इस तरीके से हटा सकते हैं आसानी से, कोई बड़ी दिक्कत नहीं है, पासवर्ड डाल के सिंपली हटा सकते हैं। और इसकी रही बात इसको हटाने की, तो इसके ऊपर कोई कोई बड़ी बात नहीं, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप इन सभी को हटा सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं। अब ये आपके इंटरनेट के हिसाब से वर्क करेगा, मैं इंटरनेट बहुत स्लो चलता है यहाँ पर। तो चलिए दोस्त, मिलते हैं नई वीडियो में।